नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से अड़ाम से क्यों जिक्के में दोस्तों राजस्तान जिक्के टेस्ट का एक और सांदार वीडियो लेकर हाजीर है दोस्तों आपके लिए और दोस्तों हमने कुछ पहले भी इस परकार के वीडियो अपलोड कर चुक और राजस्तान की परिक्साओं में दोस्तों देखने को मिलता है कि पुराने पर्सन जरूर रिपीट होते हैं या तो पर्सन को सीधे तोर पर पूछ लिया जाता है या फिर दोस्तों उनको आप्सन में से ही पर्सन बना कर पूछ लिया जाता है तो दोस्तों आज हम इसमें ल लेकिन मानिए ये वीडियो आपके लिए मैत्पॉर्ण साभीत होने वाला है अब सबसे पहले इस पेपर की बात करें तो ये पेपर है दोस्तों कनिष्ट अभ्यांता सिविल डिगरी दारेक संयुक सिधी बढ़ती 2022 की ये बढ़ती है और इसका एक्जाम भी देखे दोस्तों हाली में अनी 18-5-2022 को इसका एक्जाम हुआ था तो दोस्तों ये परसन आपके लिए मैत्पॉर्ण जरूर साभीत होंगे वीडियो के अंतर तक बने रहेगा और ये पेपर जो कनिष्ट अभ्यांता का पेपर है और इसका पहला परसन बिना देरी के साथ सुरू करते हैं द या फिर उत्कनन करता सुमिलित नहीं है तो दोस्तों या पर तो देर के या पर प्राची निस्तल या फिर दोस्तों ये जो सब्याता है ये और या पर देर के दोस्तों उत्कनन करता तो बेराट के उत्कनन करता दयाराम सहानी है तो ये तो दोस्तों सुमिलित है तो पहला ये option तो सही है, हमें क्या पूचा है कि सुमिलित कौन सा नहीं है, दोसरा दोस्तो आहड, आहड के दोस्तो S, P, J, N उत्कनन करता नहीं है, तो B option ही इसका right answer होजेगा, ये ही दोस्तो सुमिलित नहीं है, और काली बंगा की अमलानन गोस्त उत्कनन करता है, ये सुमिलित है, बा आहड की बात करें, तो आहड का उत्कनन दोस्तों, तीन बार हुआ, सबसे पहले बात करें, तो सबसे पहले इसका उत्कनन दोस्तों, 1953 में, कब 1953 में, अकसे कीरती व्यास ने, अकसे कीरती व्यास ने, दोस्तों सबसे पहले इसका उत्कनन किया, दूसरी बार दोस्तों, इसक चपन में हुआ और R.C. अगरवाल ने किसने दोस्तों R.C. अगरवाल ने दूसरी वार इसका उतकनन क्या यहाँ पर R.C. अगरवाल के फॉर्फॉर्म है दोस्तों रतंचंद्र अगरवाल क्या है दोस्तों रतंचंद्र अगरवाल और अंतिम बार दोस्तों इसका उत्कनन हुआ था 1961 में कब हुआ दोस्तों 1961 में और HD साकलिया ने HD साकलिया ने दोस्तों इसका उत्कनन किया था अंतिम बार तो तीसरी बार इसका उत्कनन किया गया HD साकलिया द्वारा तो दोस्तों इन तीनों को याद रखेगा सर्वपर्थम इसका उतकनन 1953 में अक्सेग餃ती व्यास दवरा आट का उतकनन दोस्तों दूसरी बार इसका उतकनन 1956 है याँ पर दोस्तों 1956 में आर्सी अगरवाल दवरा और तीसरी बार दोस्तों और अंतिम बार इसका उतकनन 1961 में HD सांकलिया द्वारा उतकनन किया गया तो B option हो जाएगा हमारे पहले का सही उतर इन सभी के बारे में दोस्तों आप ध्यान रखियेगा अब दोसरा परसन दे रहा है दोस्तों कि राजस्तान में सुरक्सित रक्सित वनों का परतिसत कितना है अब दोस्तों राजस्तान की बात करें तो यहां पर तो जो RSM SSB बोर्ड है उन्होंने दोस्तों इसका सही उत्तर माना है 54.33 परतिसत क्या माना दोस्तों 54.33 यानि कि ए ओप्षन इसका सही उत्तर माना है लेकिन दोस्तों वन रिपोर्ट वन रिपोर्ट दो जार इकिस की बात करें क्योंकि ये दोस्तों हर दो सालों में ये रिपोर्ट अपडेट होती रहती है वन रिपोर्ट और दोस्तों इकिस की बात करें वन रिपोर्ट की तो दोस्तों यहाँ पर जो रक्सित या सुरक्सित वन है उनका परतिसत कितना है दोस्तों राजस्तान में 56.49 परतिसत कितना है दोस्तों 56.49 परतिसत यह है किसका रक्सित वनों का और आरक्सित वनों की बात करें दोस्तों किसकी आरक्सित वनों की यह दोस्तों है रिपोर्ट आपके 2021 की और यहाँ पर i button पर click करके दोस्तो one report 2021 के बारे में जितने भी परसन बनते हैं आप i button पर click करकर अब आपको i button दिख रहा होगा उसमें जाकर दोस्तो आप one report 2021 के परसन जितने भी है वो आप देख सकते हैं और current की दस्ती से यह आपके लिमेंट पूर साबित होगे तो i button पर आपके लिए करके इसको देख सकते हैं अब दोस्तो आरक्सित वनों की बात करें तो आरक्सित वनों का परतिसत 37.05% है और जो अवरगी करत वने कॉनसे अवरगी करत वने उनका परतिसत है दोस्तो 6.46%UST कितना है अब चलते हैं दोस्तों अगले तीसरे परसन क्यों तीसरे परसन है कि निमलिकित मैं से कौन सी इस्तला करती अरावली सरंकला में अवस्तित नहीं है तो इन मैं से कौन से इस्तला करती है जो अरावली सरंकला में अवस्तित नहीं है ये है दोस्तों कौन सी मुकुंद्रा की पा अरावली में अवस्तित नहीं है और बाकि दोस्तो भॉराट पठार लसाडया पठार और गीरवा पहाड़ ये सभी दोस्तों अरावली स्रंकला में अवस्तित है तो B option इसका सही उत्तर है अगला है दोस्तों चौता परसन की निमल कित मैंसे कौन सा परेटनिस्तल जिल्ला सुमेलित नहीं के बारे में पूछा है दोस्तों तो यहां पर तो देर के परेटनिस्तल और यहां पर देर के दोस्तों जिल्ला तो false अगर है वो बुंदी में है तो ये तो सुमेलित है पांडु पोल ये अलवर में ये भी सुमेलित है कीरडु मंदीर ये जलावाड में नहीं है ये कहाँ पर है दोस्तों ये बाड मेर में कहाँ पर है बाड मेर में तो option C ही सही सुमेलित नहीं है यानि इसका सही उतर है option C बागी अंतिम ए ओप्षन जो हमारे चंदर महल ये जैपूर में तो ये भी सुमिलित है अगले परसन की और चले है दोस्तों तो अगला परसन पांचवा परसन निम्मन लिकिद में से कौन सी संस्था और स्टापना वर्ड सुमिलित नहीं है अब दोस्तों यहाँ पर जो सुमिलित नहीं है उसके बारे में हमें बताने तो नर्यंदर मंडल की स्टापना 1921 में राजस्तान सिवसंग 1919 में और मारवाड इतकारिनी सबा की 1923 में नहीं इसकी स्टापना 1921 में कब हुई थी 1921 में मारवाड एतकारिनी सबा की स्थापना हुई थी और इसकी स्थापना दोस्तों चांदमल सुराणा ने किसने चांदमल सुराणा ने दोस्तों इसकी स्थापना की थी कब 1921 में तो option C है इसका सही उत्तर बाकि अखिल भारती देश्ती राजी लोग इसकी स्थापना 1927 में हुई थी तो इसका सेवत्वरा का दोस्तो option C अब अगला है दोस्तो चटा परसन हमारे कि अनुचे 243 फर में क्या वर्णी थे तो यह पॉलिटी का परसन दोस्तो कि अनुचे 243 इसमें क्या वर्णी थे या फिर 243 वी में दोस्तो क्या वर्णी थे इन्दी में दोस्तो रुक आपके फर्देर का है लेकिन आपने इंगलिस में पढ़ा होगा तो यहाँ पर इंगलिस में भी दोस्तो देर का है जो 243 वी है इसमें क्या वर्णी थे तो दोस्तों 243 V में किसका वर्णन है ये दोस्तों नगरपाली का सदस्याता के लिए जो भी नियरता है उसका वर्णन है दोस्तों 243 I में किसमें 243 F या फिर दोस्तों 243 I में तो option D इसका सही उत्तर है अगला साथ नबर परसन है कि निमलिकित मैं से किस दुर को राजस्तान का वेलोर कहते हैं तो important परसन दोस्तों कई बार पूचा गया यह परसन है तो राजस्तान का वेलोर का जाता है दोस्तों 228 गड़ को किसको का जाता है 228 गड़ को option C होगा इसका सही उत्तर अगला है दोस्तों हमारे आठ नबर परसन तो यह थोड़ा current की दर्शिट से परसन है दोस्तों important भी है पूचा जा सकता है कि 31 मार्च 2022 को राजस्तान में सड़कों की कुल लंबई थी तो दोस्तों 31 मार्च 2022 को राजस्तान में सड़कों की लंबई थी कितनी दोस्तों 2,79,028.16 km कितनी थी 2,79,028.16 km ए ओप्षन है इसका सही answer अगला है दोस्तों person 9 person कि जैपूर दोस्ता और अजमेर राजस्तान की किस करसी जलवायू परदेश में सम्मिली थे तो 9 person क्या देर का है दोस्तों कि जैपूर दोस्ता और अजमेर राजस्तान की किस करसी जलवायू परदेश में सम्मिली थे तो ये है दोस्तों कौन से अर्द सुस्क पूर्वी मैदानों अर्द सुस्क जो पूर्वी मैदान जलवायो पर्दे से इसमें ये सम मिली थे तो B नंबर ऑप्सन है इसका राइट आंस्वर अगला है दोस्तों दस नंबर पर्षन पॉलिटिका पर्षन है ये भी दोस्तों कि चोतरवा समिदान संसोधन अधिन्यम कब अस्तित्व में आया तो दोस्तों चोतरवा समिदान संसोधन अधिन्यम ये अस्तित्व में आया दोस्तों कब 1 जून 1993 में कब आया दोस्तों 1 जून 1993 में और दोस्तों इसमें जो सहरी निकाये उनकी सरचनाओं के कार्यों का उल्ले के 14 संसोदन में तो ए नमबर आप्सन है इसका राइट आंसर दस्वे परसन का अगला दोस्तों 11 नमबर परसन हमारे पूचा कि बुंदी की कजली तीज तिवार मनाया जाता है एक परसन और बनता है दोस्तों इसी परसन से कि जो कजली तीज है वो कहां की परसी दे तो वो तो परसीदे कहां की दोस्तों बुंदी की और जो कजली तीज है वो कब मनाय जाता है या फिर कब आती है ये आती है दोस्तों बादरपद कृष्ण तर्तिया को कब आती है बादरपद कृष्ण तर्तिया को option B है इसका right answer अगला बारा नमबर परसन है दोस्तों कि दुगारी किले की चितरकला संबंदित है तो दोस्तों दुगारी किले की चितरकला किस संबंदित है ये बुंदी सहली से किस से है दोस्तों बुंदी सहली से option B इसका right answer है एक और परसन बनता है दोस्तों इसे कि बुंदी सहली का स्व को मुंदी सेली का स्वन काल माना जाता है अगला परसन है दोस्तों 13 परक्रवन निवाज और आहू सायक नदिया हैं तो पर्वन निवाज और आहू दोस्तों किस fas 혁 नदिया है ये है काली सिंद की, किसकी काली सिंद की, A number option इसका right answer है अगला 14 number person है दोस्तों, कि बेड की खेरी नसल पाई जाती है तो दोस्तों बेड की खेरी नसल ये पाई जाती है जोधपुर नागोर और पाली में कहाँ पर दोस्तों जोद्पुर्णागर और पाली में option number B इसका right answer है 14 number person का अगला है दोस्तों 15 number person निमलकित युगुम मैंसे कौन सा लोग देवी परमुक मंदिर असंगत युगुम है अब दोस्तों पिछले कुछ वीडियो में और इस वीडियो में आपने देखा होगा कि यह जो हमारे देवी का असंगत या कौन सा सुमिलित नहीं है इस परकार के दोस्तों ज़्यादा person उठाता है RSM SSB Board RSM SSB Board दोस्तों इस परकार के ज़्यादा person बनाता है कि इनमें से कौन सा सुमिलित नहीं है या कौन सा असंगत युग में है आपने देखा होगा दोस्तों इसमें भी आपको अनेक से परसन देखने को मिलेंगे और पिछले कुछ वीडियो हमने जो अपलोड के हैं उनमें भी दोस्तों आपको इस परकार की परसन देखने को जरूर मिले होगे तो इस पर हमें ज्यादा देवी ये उनको और यहां पर देरका दोस्तों इनके परमुख मंदीर ये कहां पर है और इनमें से हमें बताने के कौन सा युकम है जो असंगत है तो ब्रामनी माता का परमुख मंदीर दोस्तों सौर्शन बारा में है तो ये तो सुमेली थे नारायनी माता का मंदीर दोस्तों राजगड अलवर में ये भी सुमेली थे आवरी माता का मंदीर दोस्तों आपके असावरा चितोडगड में है ये भी सुमेली थे जिलाणी माता का मंदीर ये दोस्तों सुमेली नहीं है ये दोस्तों जसोल में नहीं है तो जिलाणी माता का जो मंदीर है ये दोस्तों बहरोड कहाँ पर बहरोड जो कि दोस्तो अलवर जिल्ले में आता है कहाँ पर अलवर जिल्ले में तो ये जिल्लाणी माता को मंदीर बहरोड अलवर में है कहाँ पर है बहरोड अलवर में option D है इसका right answer अगला 16 number person है दोस्तो कि निमलिकित मैं से कौन सा आबुसन राजस्तान में इस्त्रियों दोरा गले में नहीं पहना जाता है important person है दोस्तो आबुसन से संब्धित तो तिमनिया ये तो गले में पहना जाता है महिलाओ दोरा मादलिया ये भी पहना जाता है तेवटा ये भी दोस्तो पहना जाता है ओगन्या ये दोस्तो गले में नहीं पहना जाता है तो ये कान में पहना जाता है कापर दोस्तो कान में ओगन्या नामक अबुसन दोस्तो कान में पहना जाता है ना कि गले में अगला है दोस्तो 17 number person most important person है दोस्तो लोग गीत से संबंदित परसन है कि जो जोरावा लोग गीत है इसका संबंद है यहाँ पर जिल्ले देर के हैं दोस्तों तो जो जोरावा गीत है वो किस जिल्ले से संबंदित है यह है दोस्तों हमारे जेसलमेर जिल्ले से किस से दोस्तो जेसलमेर जिले से ऑपसन B इसका right answer है अब ये जोरावा गीत दोस्तो कब गाया जाता है तो दोस्तो ये एक जेसलमेर का लोप प्रिय गीत है जो पतनी अपने पती के वियोग में दोस्तों गाती है जब पती पर्धेश चला जाता है तब दोस्तों पतनी अपने पती के व्योग में जोरवा गीत को गाती है तो option B है इसका right answer अब अगला है दोस्तों 18 number person और important person ये भी दोस्तों कि निमलिकित मैंसे कौन सा सहर राष्टी राजमारग NH8 पर अवस्तित नहीं है तो 27 परसन दोस्तों यहां पर परिवन से संबनी ये परसन बनाए most important person है ऐसे परसन दोस्तों हमेसा एकजाम में गलत होते है तो यहां पर दोस्तों जैपूर, अजमेर और ब्यावर ये दोस्तों NH8 पर अवस्तित है लेकिन दोस्तों पाली ये अवस्तित नहीं है तो D number option है इसका right answer अगला 19 number की चर्चा करें दोस्तों तो बिसलपूर बांध है इसमें पानी की आवक बढ़ाने तो निमलिकित मैंसे कौन सी परियुजना तयार की गई है तो बिसलपूर बांध कहां पर है? टोक में है कहां पर है दोस्तों टोक में हम सभी जानते है तो इसमें पानी की आवक बढ़ाने के लिए ब्रामणी और बनास परियुजना दोस्तों तयार की गई है कौन सी ब्रामणी और बनास? तो C number है इसका right answer अगला है दोस्तों 20 number परसन कि सिरोई जिल्ले में तिवर डाल युक्त एं उबढ़ खाबढ पाढ़ियों को इस्थाने नाम है या फिर उबढ़ खाबढ दोस्तों पाढ़ियों को क्या कहा जाता है? बाकर कहा जाता है क्या कहा जाता है दोस्तों बाकर? B number option right answer है अगला है दोस्तों 21 number परसन ये भी अच्छा परसन है तोड़ा कि कपूरी देवी किस राजपूत सासक की माता थी? तो कपूरी देवी दोस्तों थी किसकी माता? पर्त्वी राज चोहान तिरत्य की माता किसके माता दोस्तों पर्थिवराद चोहान तिर्थे के माता ओप्सन सीज का राइट आंसर है और इनके पितान के बारे में भी ध्यान रखे है दोस्तों सोमेसवर चोहान कौन? सोमेसवर चोहान दोस्तों इनके पिता का नाम है तो आप्सन सीस का राइडांसर यानि कपूरी देवी किस राजबुत सासक की माता थी तो ये थी दोस्तों पर्तिवराद चोहां तिर्तिय की माता अगला दोस्तों 22 नमबर परसन ये भी पॉलिटी से संबने थोड़ा कि राजस्तान लोक सिवा के परदान की गारंटी अधिनियम 2011 किस तारिक से परवत हुआ तो संतो दोस्तों 2011 सभी में 2011 में दोस्तों ये पारित हुआ था लेकिन किस तारिक को हुआ तो ये तारिक थी दोस्तों 14 नमबर कौन सी थी 14 नमबर लोक सिवा गारंटी अधिनियम ये दोस्तों 14 नमबर 2011 को पारित हुआ चलते हैं अब दोस्तों अगले परसन क्यों अगला है दोस्तों 23 नमबर परसन की जो Albert Museum है इसकी इस्तापना जेपूर के किस सासक ने की ती तो इसकी इस्तापना दोस्तों सवय राम सिंग दित्य के द्वारा कियेगे किसके द्वारा सवय राम सिंग दित्य के द्वारा ये भी अच्छा परसन है दोस्तों बी नमबर आप्शन इसका राइट आंसवर है अगला चोईस नमबर परसन ये भी बहुत चांदार परसन दोस्तों अब दोस्तों इ ये वीडियो इस परकार के वीडियो इस चनल पर आते रहेंगे तो इस चनल को दोस्तो सब्सक्राइब जरूर करें और ऐसे परसन दोस्तों आपकी परिक्सा में मैत पुन साबीत होंगे यकिन मानिए तो ये भी सांदार परसन दोस्तों के निमले किदमें से कौन सा जल्वाई प्रकार जिल्ला सुमिलित नहीं है तो इन में ऐसे दोस्तों यह जो वरगीकल क्या गया है यह दोस्तों कॉपेन का वरगीकन है और इन में दोस्तों जो यहां पर BSHW, यह दोस्तों जैपूर, यह सुमिलित नहीं है तो B अब्यारण राजस्तान का चोथा टाइगर बाद रिजर बनने जा रहा है तो ये बनने जा रहे दोस्तों रामगड विश्दारी अब्यारणी है ये कहां परे दोस्तों मुंदी में कहां परे मुंदी में डी ओप्सन है इसका राइट आंस्वर सेरगड कहां परे सेरगड है दोस्तों, बारा में, कहां पर है, बारा में, कुम्बल गड कहां पर है, कुम्बल गड है, दोस्तों, राज समंद में, कहां पर है, राज समंद में, सजन गड कहां पर है, सजन गड है, दोस्तों, उदेपूर में, तो इनके बारे में भी ध्यान रखेगा, इनसे भी दोस्तों परसन आपके बन सकता है एक्जाम में तो इसका सही उत्र था दोस्तो ऑप्षन D रामगड विस्तार या पिरन ये बनने जा रहा है राजस्तान का चोथा टाइगर रिजर्व और ये है दोस्तों बुंदी में अगला है चबिस नबर परसन की राजस्तान की किन जिल्लों में अ गंगा नगर में ही होता है तो गंगा नगर आपको उप्षन दिखे और कपास दिखे दोस्तों तो गंगा नगर को आप आँख बंद करके गंगा नगर पर आप राइट लगा सकते हैं तो ए उप्षन है इसका राइट आंस्वर अगला है दोस्तों हमारे परसन 27 नमर परसन कि दादुपंत में सत्संग इस्तल कहलाता है तो दोस्तों, दादुपंत में जो संत थे, दादुजी इनका जो सत्संग इस्तल है ये कहलाता है, दोस्तों, अलग धरीबा कौन सा अलग धरीबा? option B, इसका right answer है एक चीज और दान रखेगा कि दादू जी का जो जनम हुआ था वो दोस्तों एहमदाबाद में हुआ था कहां पर एहमदाबाद में अगर परसन बने कि राजस्तान के ऐसे कौन से संथ जिनका जनम राजस्तान से बाहर हुआ तो यह दोस्तों दादू जी तो इस परकार के परसन भी दोस्तों बन सकते हैं 28 नमबर परसन चिकनी कोथली क्या है बेहदी सांदार परसन दोस्तों यह हमारे जो रिती रिवाज है उनसे यह परसन बना है तो दोस्तों सबसे पहले परसन बनता है कि चिकनी कोथली होती क्या है यहाँ पर तो दोस्तों आपके option में क्या देर खाए साधी की जो यह एक है लिए क्या है तो चिकनी कोतली दोस्तों जो मुख्यत आपके जो पस्ची में जिले इसमें ये एक परकार की दोस्तों रिती है जो कि साधी की एक रसम है इसमें दोस्तों जब साधी की पस्चा जब वर पहली बार ससुराल जाता है तब दोस्तों ससुराल जाने पर उनको दोस् दोस्तों मिठा भेट किया जाता है इसी को दोस्तों चीकनी कोतली कहा जाता है अब यहां पर चीकने का अर्थ कैसे हुआ दोस्तों गीसे यानि ऐसी मिठाई जो गीसे बनी वी होती है जब वर पहली बार ससुराल जाता है तो इसको दोस्तों जो गीसे बनी वी मिठाई या जो मीठा पकवान होता है, वो दोस्तो भेट सवरू परदान किया जाता है, तो इसी को चिकनी कोतली कहा जाता है, तो B नमबर रॉप्षन है हमारे इसका राइट अंसर, और यह मुख्यत दोस्तो जो पस्ची में जिल्ले हैं हमारे राजस्तान के, उसमें ये दोस्तों पर्चलित रसम है अगला है दोस्तों अमारे 29 नमबर परसन कि हुँ गोरी किन पीवरी उपन्यास के रच्यता है बहदी सांदार परसन ये भी दोस्तों ये रचना है दोस्तों यागवेंदर सर्मा चंदर की किसकी रचना यागवेंदर सर्मा चंदर की B नमबर है इसका सही उत्तर अगला दोस्तों 30 नमबर परसन है कि पूर्व पस्चिम गल्यारा किस जिल्ले से होकर नहीं गुजरता है ये भी अच्छा परसन है दोस्तों ये भी इस्टा लगाने लायक परसन है तो दोस्तों सबसे पहले बात करें पूर्व पस्चिम गल्यारी की तो ये दोस्तों राजस्तान के साथ जिल्लों से होकर गुजरता है कितने जिल्लों से दोस्तों साथ जिल्लों से अब इन साथ जिल्लों की बात करें तो साथ जिल्लों में C Korei यहां पर इस्तित है इससे दोस्तों पूर उपस्रिम गलियर है, गुजरता है पहला तो ओगे आपके C Korei जिल्ला दूसरा है दोस्तों हमारे भीलवड़ा इससे भी दोस्तों यह गुजरता है तीसरा दोस्तों है हमारे कोटा इससे भी ये गुजरता है और चौते जिल्ले की बात करें तो चौता जिल्ला है दोस्तों हमारे चितोड इससे भी दोस्तों ये पोरुपस्चिम गल्यार गुजरता है कोटा भी हो गया बोंदी बोंदी से दोस्तों गुजरता है ये हो गया पांचवा चटा हो गया दोस्तों बारा कौनसा बारा इससे भी दोस्तों ये गुजरता है और जो साथवा जिल्ला है वो है दोस्तों हमारे कौनसा इसमें नहीं आ रहा ये है दोस्तों हमारे उदेपूर कौनसा उदेपूर तो जो साथ जिल्ले है ये सिरोई भीलवाडा कोटा चितोड बुंदी बारा और उद किस जिल्ले से उकर नहीं गजरता है तो यह दोस्तों जलावाड जिल्ले से नहीं गुजरता है बाकि इंसान जिल्लों से यह गुजरता है इनको भी थोड़ा ध्यान में रखिएगा इनसे भी आपको गुमाफ़िरा के परसन roku पोच सकते गया था अब सुमेहल और दोस्तों या पिर सुमेल गिरी भी कहता है इससे यह कशन्य गिरी का यूद यह कब लड़ा गया था सन 1544-2014 में किनके मद्य लड़ा गया मारवार्ड के सासक मालदेव राठोड और दोस्तों सेरसा सूरी के मद्य किनके मद्य सेरसा सूरी के मद्य ये युद लड़ा गया और दोस्तों जो माल देव के सेना नायक थे जैता और दोस्तों कुंपा जैता और कुंपा ये थे दोस्तों मालदेव के सहना नायक इनको भी तोड़ा ध्यान में रखेगा और इनका सम्मादे दोस्तों गिरी सुमेल के युद से और ये युद कब लड़ा गया 1544 एस्वी में तो C नंबर ऑप्शन है इसका राइट आंस्वर किनके मद्दी लड़ा गया मालदेव राटोड और दोस्तों सेर्शा सोरी के मद्दी अब अगला है दोस्तों परसन 32 नंबर परसन पॉलिटी का परसन ये भी अच्छा परसन है कि नेमिलिकित मैंसे कौन सा धनविदे के सम्मद में सही नहीं है तो इन मेंसे दोस्तों जो विदान सभा का कोई भी सदस ये इसे पेस कर सकता है तो ये सुमिलित नहीं है इसे दोस्तों विदान सभा का कोई भी सदस ये पेस नहीं कर सकता तो ये दोस्तों सही नहीं है धनविदे के बारे में कथन तो D number option इसका सही उत्तर है यहाँ पर दोस्तों हमें सही नहीं इसके बारे में पूचा है ज्यान रखियेगा जो सही नहीं कतन है वो है option बाकी राज़ेपाल की पूर प्रस्तूति के बाद पूर मस्वरी संस्तूति के बाद विदान सभा में यह प्रस्तूत किया जाता है यह मंत्री के द्वारा पेस किया जाता है 14 दिन पस्चात स्वत पारित यह हो जाता है धन विदेग तो इसके बारे में जो अस सत्य कतन है यह दोस्तों विदान सभा में इसे कोई बे सदे से पेस कर सकता है ये दोस्तों हर कोई सद्रे से पेस नहीं कर सकता तो D नमर इसका right answer है अगला है दोस्तों परसन बेहदी ये भी सांदार परसन 33 नमर परसन दोस्तों कि डूंड लोग किसके लिए परसीदे बेहदी अच्छा परसन है दोस्तों ये भी तो ये दोस्तों अवेलियों ये परागत सुंदर इमारतों के लिए ये परसीदे तो D नमर है इसका सही उत्तर अगला है दोस्तों हमारे परसन 35 नमर परसन sorry 34 नमर परसन ये भी पॉलिटी का परसन है निमलिकित में से कौन सा एक राजी सूचना आयूकती न्यूकती है तो गटित समीती का सदस्ये नहीं होता है तो इन में से दोस्तों मुक्य मंत्री ये होते हैं विपक्स के नेता होते हैं मुक्य मंत्री दोर निर्देशी ये कैमिनेट मंत्री ये भी होते हैं लेकिन जो उच नियाले के नियादी से ये दोस्तों राजिय सूचना आयोत की न्यूकती है तो गटित समीती के सदस्ये नहीं होते हैं तो D नमबर है इसका सही उत्तर अगला है दोस्तों 35 नमबर परसंग कि चंदेरिया सीशा जस्ता स्मेल्टर प्लांट इस्तिते तो ये प्लांट कहां परिस्तिते ये है दोस्तों चितोडगड में कहां पर है चितोडगड में ए नमबर इसका राइट आंस्वर है अगला है दोस्तों गियरसन ने किस बोली को भीलो की बोली की संग्या दी तो गियरसन ने दोस्तों वागडी बोली को भीलो की बोली की संग्या दी ए ओप्सन है इसका सही आंस्वर अगला है दोस्तों हमारे 37 नमबर परसन की सुदा परबंद किस ने लिखी तो सुदा परबंद लिखी गई दोस्तों कुमबा के दौरा किस के दौरा माना कुमबा के दौरा लिखी गई और इनके जो अन्ये लेकन याए उनकी बात करें दोस्तों तो सबसे पहले जो संगीत राज है, संगीत राज ये भी दोस्तो कुमबा के द्वार लिखेगी, काम राज ये भी कुमबा के द्वार लिखेगी, और संगीत मिमानसा, कौन सी संगीत मिमानसा, ये भी कुमबा के द्वार लिखेगी, संगीत सुधा, ये भी दोस्तो कुमबा क के द्वारा लिखे गई संगीत रतनाकार ये भी कुंबा के द्वारा लिखे गई संगीत रसीक प्रिया ये भी कुंबा के द्वारा लिखे गई और नर्ती रतनकोस एक और है दोस्तों नर्ती रतनकोस ये भी दोस्तों कुंबा के द्वारा लिखे गई तो इनके साथ साथ दो यारनी जो सुदा परबंध है ये दोस्तों किस ने लिकी ये लिकी कुंबा ने option C.S. का right answer अगला है दोस्तों दुविदा कहानी जिस पर फिलम भी बनेगी ये किस ने लिकी तो ये भी person दोस्तों important ये कुछ परिक्साव में पूछा भी जा चुका है तो ये लिकी कि दोस्तों विजेदान देता ये जिसे जिनें हम बिजी की नाम से भी जानते है इनके द्वारे दुविदा कहानी दोस्तों ये लिकी गई C नमबर है इसका right answer अगला है दोस्तों अड़ाई दिन का जोपड़ा मूलत था यानि कि दोस्तों जो अड़ाई दिन का जोपड़ा है इसके इस्तान पर क्या था दोस्तों यानि अड़ाई दिन का जोपड़ा ये बाद में बना लेकिन इसके इस्तान पर सबसे पहले था द संसकर्थ कॉलेज को तुड़वा कर वहाँ पर दोस्तों अड़ाय दिन के जोंपडाय का निर्माण करवा दिया था तो मुक्यत से संसकर्थell कॉलेज था बी नहंबर ओप्शन इसका राइट आंस्वर है और दोस्तों यह है दोस्तों बहुती सांदार परसन है तो दोस्तों बारत का 1.1.1 परतिसत जल राजस्तान में मिलता है ए उप्सन है इसका राइट आंस्वर तो दोस्तों ये थे हमारे 40 परसन जिसकी हमने पूरी व्याक्या के साथ चर्चा की और येकीन मानिए ये आपके होने वाली आगामी क्यारी कर रहे हैं उनमें दोस्तों ये वीडियो आपके लिए मैत पूर्ण साबित होगा तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करें सेहर के अपने दोस्त के साथ और अगर चैनल पर नहीं है अभी तक दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया है तो द धन्यवाद मिलते हैं कुछ ऐसे ही वीडियो में कुछ नए परसनों के साथ तब तक के लिए जे हिंद वंदे मातरम